24 माई की रात से सोशल मीडिया पर सलमान खान का एक लुक वाइरल हो गया है जहां सारी सिक्योरिटी को परे करके अपने नन्हे फैन से मिल रहे थे सलमान और अब उनका लुक और उनका जेस्चर दोनों ही टॉक आफ दे टाउन बन गया है इस लुक को देखने के बाद सवाल उठने लगे हैं कि आखिट सलमान ने ऐसा किलर लुक किस फिल्म के लिए अपनाया है दरसल सलमान खान जहां भी जाते हैं लोगों का ध्यान अपनी और खीशते ही रहते हैं उन्हें वैनेस ड्री की रात मुंबई एयरपोर्ट पर देखा गया हो क्योंकि वह अपनी पूरी करते हुए उन्होंने ब्लैक और वाइट स्निकर्स और एक बैक पैक पहना था इतना ही नहीं इस जोरान सलमान खान ने मुस्टैच और एक आरकर बीर्ड के साथ एक नया लुक भी दिखाया ऐसे में उनके इस लुक को देखने के बाद फैंस बेसबरी से कयास लगा रहे हैं कि कहीं ये यूनिक अपिरेंस किसी अपकमिंग प्रोजेक्ट के लिए तो नहीं है ऐसे में लोगों को ये भी लगने लगा है कि सलमान का ये लुक उनके फिल्म टाइगर 3 का हो सकता है क्योंकि सलमान फिल हाल टाइगर 3 की ही शूटिंग कर रहे हैं क्योंकि हाल ही में को परे करके अपने एक नन्हे फैन को हग करते दिख रहे हैं सबसे पहले तो आप भी देखिए सलमान और उनके नन्हे फैन की शांदार मोमेंट को अपने स्क्रीन्स पर जी हां इसमें आप देख सकते हैं कि सलमान खान मिड़नाइट में एरपोर्ट पर सिक्योरिटी के सांस चलते दिखाई दे रहे हैं वीडियो में एक ऐसा मॉमेंट कैप्चर हो गया जो अब फैन्स की दिलों को जीत रहा है भीड में सलमान की नजर अपने उस छोटी से फैन पर पड़ी जो दोरता हुआ उनकी तरफ आ रहा है सलमान उसे देखते ही अपनी जगह पर ठहर गये और वो बच्चा सीधे जाकर उनसे लिपट गया सलमान ने भी अपने इस फैन को गर्म जोशी से हग किया और प्यार से उसके गालों को थप थपाया अब ऐसे में इस वीडियो पर सलमान के फैन्स दिल हारे जा रहे हैं और सलमान की जमकर तारीफ कर रहे हैं सलमान का अपने फैन के साथ हुए इस गोल्डन मोमेंट को लोग खूब शेयर भी करते हैं नज़र आ रहे हैं खेर आप बताईए सलमान का अपने फैन से मिलना और उनका ये न्यू लुक आपको कैसा लगा बॉल्ड की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्सक्राइब करे हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉल्ड को आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं